हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू मैं चैनल स्माइल अपन भी डॉक्टर पुन्नम बहुत सारे लोगों का यह सवाल होते हैं कि क्या बिना आर्सिटी के दांतों पर केप लगा सकते हैं क्या अगर आर्सिटी नहीं की हुई है और दांतों में केप लगा ले तो कोई दिक्कत नहीं हो जाएगी एसे क्यों मेरे को बहुत सारे लोग पूछते हैं कमेंट बोक्स में काफी कमेंट जैसे आते हैं और मुझे नॉर्मली पर्सनली प्रेशन्स यह सवाल पूछते हैं आज का मेरा यह जो वीडियो है वह इसी टॉपिक पे है कि दांतों में के बिना इफिकेशन्स मिलती रहें चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो अगर आपको केप लगानी है किसी ने आपको सजेशन दिये है केप लगाने की या फिर आपका एक दांत मिसिंग है और आपको ब्रीज लगवाना है तो क्या बिना आर्सिटी के लगा सकते हैं तो इसक आप इसको बिना RCT के भी केप लगा सकते हों मालो आपको एक दांत नहीं है और आपको ब्रीज लगवाना है ब्रीज का मतलब यह होता है कि जो पास वाले दांत होते हैं उनको थोड़ा सा रिड्यूस किया जाता है और उन पे केप लगाए जाती है और जो दांत मिसिंग है व यह मजबूत है नकमें कोई भी प्रॉबलम नहीं है लेकिन अगर आपके दांत में कोई दर्द है कोई फेक्शन है या आपके के बड़ दर्द में हो रालेकिन आपके दांत में केविटी है तो अगर ऐसी कंडिशन में अगर आप कभी बिना आर्सिटी के अगर केव लगवा लेते हों तो आपके दर्द हो सकता है in future क्योंकि केव लगाने से पहले दांत को थोड़ा सा reduce किया जाता है ताकि केव वो अच्छे से fit हो जाए तो जैसे हम reduction करते है तो sensitivity शुरू हो जाती है और अगर by chance आपके दांत में कोई infection है या cavity है तो वो आपके पर्द तक पहुँन सकती है जैसे ही केव से cover करते है और धीरे धीरे अंदर पस formation हो जाएगी अपसेस बन सकती है मवाद बन सकती है और infection ज्यादा बढ़ सकता है तो ऐसी condition में फिर आपके केव लगाने के बाद दर्द शुरू हो सकता है तो अगर आपके कोई भी infection है cavity है कोई भी दर्द है दांत में sensitivity है तो ऐसी condition में आप बिना RCT के के केव मत लगवाईए पहले root canal treatment कर लगवाईए उसके बाद आप उसमें केव लगवाईए तो यह है कि आप बिना RCT के के लगवा सकते है अगर आप लोगों को मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक से रो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूले ताकि आपको मेरे न्यू वीडियो की नॉटिपिकेशन्स मिलती रहें अगर आप लोगों को कोई भी क्योरी हो तो आप मुझे कमेंट वक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो थेंक यू